क्या उर्जा का प्रभाद चक्रिय होता है क्या यहां से उर्जा यहां गई ठीक है यहां से यहां गई यहां से अब गटक से उर्जा पादपों में जाती है क्या है कोण सा ता झिसको लगा था अरे और जा तो गयी न अगर और और जा का चक्रण होता न तो हमें इसकी जरत नहोती हमें इसकी जरत इनाहोती अगर और उर्जा का महता रहता तो है हमेशा का प्रवाक हमेशा कैसा होता है एक दिशात्मक होता है हमें नहीं पड़ाया ग्यार वी कुक्षा में चीज बतादी जाती है 11th class में और पता होनी चाहिए यह हमें नहीं पढ़ाया कैसा होता है energy का flow कैसा होता है unidirectional होता है कैसा होता है unidirectional और कसम से 9th class का बच्चा जानता है यह चीज कैसा होता है unidirectional होता है किसका flow हमेशा energy का एक दिशा में होता है एक दिशा में अब आप बोलेंगे इसके पाद जो energy यह उसका क्या होएगा अरे प्रभू जरा सोच इतना भी कई दसवी कश्चा में भी अगर पड़ा हो इतना सा कि यहां से यहां जो energy जाती है कि सारी की सारी चली जाती है अब तो उश्मा गतिक आती है न थर्मो डैनमिक साती है न क्या हैं से यहां पूरी की पूरी energy चली जाती है उसका कुछ lost भी होता है heat के form में उश्मा के रूप में होता केवल is 10% energy जाती है, याद है, 10% का नियम कभी सुना है, सुना है न 9% का नियम हुआ संद लिंड मानने दिया था, हाँ सुना हुआ ह dell.. यहाँ पर जितनी energy होती है, उसका केवल 10% जाता है, अब यहाँ से पक cig... यहाँ से दस प्रतीशत इसके पास पहूचेगां अब जर्य सोच कितना कम पॉंचा है याथ सूच यहां पर में सब्हें क curly leg ego energy कि इसके पास कितनी पॉंचेगीव 10 जू सिसके पास एक जू इसके पास कितनी पॉंचेगी जीरो पॉइंट वन जूड़ अरे भाईया इतनी कम पहुचेगी कि फाइनली फिर खतम हो जाएगी खतम मतलब इंदा सेंस दूसरे कारों में उपयोग में आ जाएगी उसका लॉस हो जाएगा हीट के रूप में तो हमेशा याद रखना है एनर्जी का फ्लो कैसा होता है यू फिर इसकी तो जरत ही ना होती यह तो सीदा यहां से डिंग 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 क्या चलता रहता चक्रा ने चलता रहता किसका एनर्जी का हमेश की जरत होती ही ना लेकिन हम जानते हैं उर्जा का एक मात तरिष्टरोत जो है वो कौन है ये भी तुम जानते हो Sun is the only source of energy और कोई source ही नहीं है हमारे पास किस चीज का energy का जानते हैं ना जब इतना ये तो जानता है ना मंजीत वर्मा कि सूरे एक मातर स्तरोत है प्रकाश का अब ये मत कहना सर ये भी नहीं पढ़ाया था हमको जब इतनी जी गुद्धी लगा सकता है कि सूरे एक मातर स्तरोत है प्रकाश का एक मातर स्तरोत है उर्जा का प्रकाश का एक प्रकार की उर्जा है सूरे एक मातर स्तरोत है एक मातर सोर्स है किसका एनरजी का तो जरा सोच क्या पेड को एनरजी यहां से मिलेगी अब घटक से मिलेगी पेड को यहां से एनरजी मिलेगी फिर यह एनरजी आगे बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी और फाइनली बहुत कम हो जाएगी फ्रवाण और उस इको सिस्टम में कारे क्या हो रहा था स्वर पहला कारे उर्जा का प्रवा हो रहा था कैसा हो रहा था उर्जा का प्रवा हमेशा एक दिशाथ्मक हो था और भी कोई कार रहे हैं यहां पर तुमको दिख रहा है जरा सोचू क्या यहां पर खनीजों का चक्रण हो रहा है यह खनीजों का प्रभा एक दिशात्मक है इनर्जी के नाइधर भी क्रियेटेड नौर भी डेस्टोइड इसको हम क्या बोलते हैं यहां बोलेंगे इसको हम क्या बोलते हैं यही होता है इसको हम ना बना सकते ना खतम कर सकते वो केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्थित होती है यही होता है ना किस के अंदर सजीवों के अंदर किस में एक पारितंतर में अगर मैं बात करूँ एक एको सिस्टम में बात करूँ एनर्जी के नाइधर भी क्रियेटेड हम नहीं बना सकते कोई भी नहीं बना सकता एनर्जी कें ओलू भी ओलू भी कमिंग फ्रॉं दा सन एनर्जी जो आकिस से रही है एक मात्र स्थरोच से जिसका नाम है क्या सूर है चलिए जल्दी से मुझे बताईए यहां पर एनर्जी का फ्लो हो रहा था और कैसा हो रहा था सिंगल डारेक्शन में हो रहा था ऐसे ऐसे कभी भी नहीं होता यह ऐसे चक्रण भी नहीं होता लेकिन ज़रा सोच क्या यहां पर खनीजों का चक्रण हो रहा है क्या खनीजों का चक्रण हो रहा है सुच खनीज यहां पर मुर्दा में मुर्दा से पेड में पेड़ से शाकारी मासारी फिर मुर्द फिर वापिस आगे फिर ऐसे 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 खनीजों का चक्रण नहीं हो रहां सर तो यहां पर खनीजों का क्या हो रहा है चक्रण हो रहा भहत इंपोर्टेंट का रहे है दोस्ति ये वाला कौनी सा तो अगर घानी जो का चक्रण नहोंता यहां जद न रहते लिश्ट अगर डीति का ट्रटर अधर यहां धर जिंदा रहते यह जिन्दा नहीं तो रहते क्या अधर जिन्दा रह में जान this is a यह खतम यह खतम पारितंतर बनी ना पाता तो सबसे इंपोर्टेंट कौन है यह खनीजों का चक्रण को बहुत जरूरी है वैसे तो सारी जारी जरूरी है तो खनीज चक्रण इंपोर्टेंट प्रकरिया है अब यह खनीज का चक्रण हो रहा है याद रखना यह कैसी प्रोसेस साइक्लिकल प्रोसेस है अब मैं आपसे पूछ रहा हूं यह खनीज चक्रन कराने के लिए रेस्पॉंसिबल कौन है इस प्रक्रिया में इनमें से कौन है जिसकी वज़े से खनीजों का चक्रन हो रहा है दिमाग लगई है दिमागी से खनीज यहां पर मैं आपसे सीधा बोलू यह एक पहाड था इस पहाड के अंदर खनीज होते हैं क्यों आप जानता ही जो प्रत्वी जो लिथोस्फेर जो हमारा स्थल मंडल है इसमें जो चट्टाने होती है इनके अंदर क्या है सर खनीज है बि प्पर जिंक सब कुछ है अब हमने यहां से बढ़ आधा कर दी अवाज चला दी इसको हम क्या बोलेंगे यह तरीके से आ कर्व यह तरीके से विद रिंग बोलते इस को क्या बोलते वेदिर जो है चटानों का अपर्दन कहते हैं जब आप नोयागा पर दन महीं यह तूट कि इसके निर्मान होता है किशक निर्मान कर दिया विठाम लोगों ने मुरदा कर दिया पादा पाया जन्तू कसम जमने विकास चेप्टर की तैं जब धजियां उडा दिये कोछन पोइचने के हैं जी क्या बनने है यहाँ पर म्रडा बन गई है चलो जी यह समIGHT में क्या इस म्रदा में खनी जा आ हाँ सर मेंने यही तो तुछ भा में घंदर खनी कर लिए तो चले की फादब से शाकारी शाकारी से मासारी मासारी से मरत कारबनिक पदार अब इमाजन कर इस मरत कारबनिक पदार से वापिस से मरदा में लाने के लिए कौन रिस्पॉंसिबल था मरदा में तो मिलते हैं मरदा में यानि सॉयल में हमारी जो सॉयल है सॉयल के अंदर तो खनीज मिलते हैं हमारी जो मर्दा है सॉयल है मिटी यह उसमें खनीज मिल वापिस से एक चक्रिय प्रक्रिय दर्शाने के वाद वापिस से मिटी में खनीज कौन ला रहा है कौन रिस्पॉंसिबल है अप घटक रिस्पॉंसिबल नहीं है कि अप घटक अगर नहीं होते तो क्या वापिस से मिटी में खनीज आप कान रहा है यह मेणा आपके कौन है मेजरली आपके कौन होते है अब गटक होते हैं चलो कोशन वापिस है फिर वापिस है क्या कि hyoda मिट्टी में तो खनीज मिल रहे थे मिट्टी से चलो यहां से गूंते गूंते यहां पर पॉँच गये अब अगर ये ना होते जीवानू कवक ना होते इस प्रत्वी पर दिमाग लगा तो क्या ये खनीज वापिस से मिट्टी में आपाते नहीं सर ऐसे करते करते सोच मिट्टी में सारे खनीज खतम हो जाते हां सर अगर ये वापिस नहीं आपाते खनीज वापिस से मृदा में नह फुर पारीतंतृ खतम हो जाता तो खनीजों का चक्रन इंप्टेंट है यह नहीं है कि अगर खनीज नहाएं मिट्टी में वापिस नहाएं तो धीरे धीरे खनीज खतम नहाएं जाते हैं पर्वाणिक पर ही टीलाइज करते जार रः्यूच जारे उच्पर एद एसके वेकास्टर में भी पढ़ा था यादार है तर को ठीडिएक सूप यादार है उस प्री बायटिक्स सूप में कोई वह कारबन FOR प्धार्प यह थैसा डद tar विकास कर आता हैदा धंट से लगार यह तक कार्भनिक प्धार्थ दीप्ष Cons Moreover सभ पुफो या कार्भनिके पदार्व काहिए लेते ना आते नहीं अचाते यह करो मिन्न नहीं दूम लोक मोंने हों कि उपए पारी थंतर ऐसे नहीं। तब है ओपम्हेत है क्या इस खनीतुब के चक्रन acids पादप जिम्मेदार हैं, शाका हारी जिम्मेदार हैं, मासा हारी जिम्मेदार हैं, या अप घटक जिम्मेदार हैं, तो याद रखना खनी जो के चक्रन के लिए जिम्मेदार कौन होता है, भूल मत देएगा, who is responsible अप घटक कौन कराता ये काम ये कारे कौन कराता है अप घटक कराते हैं मेरे दोस्त अप घटक कराते हैं ठीके जी चलें यहां तक की बात सुनने समझने के बाद अब मुझे बताईएगा एक पारी तंतर में चार चीजे होनी चाहिए संग्रचना भी होनी चाहिए और उस पारी तंतर में कारे भी होना चाहिए क्या एक पारी तंतर जो होता है उसके अंदर चार चीजे होनी चाहिए क्या चार चीजे दो तीज वो जो पारी तंतर की संग्रचना बनाए दो तीजे वो जो पारी तंतर के कारे करें समझना या क्या ये दो तो क्या बनाएंगे पारी तंतर की संग्रचना और ये दो जो है ये है पारी तंतर के कारे और ये चारो तीजे जहां पर मिलेगी कि उस जगे को हम क्या बोलेंगे पारी तंत्र इतनी सी बात सुनने समझने के बाद अब मुझे बताइए जिस कमरे में मैं खड़ा हूँ क्या ये एक पारी तंत्र है बोलो तुम बेटा पढ़ाई के अलावा और मुझा ऐसे फिलोसिफिकल कोश्चन ही क्यों पूछते हो सर्ड डेथ के बाद एनरजी कहां जाती है बेटा स्टिक रहे ना अपने टॉपिक पर पी एच डी करने का तेरे पास भरपूर समय मिलेगा आएगा समय आएगा और वैसे भी ड पास पहुंची वो उसको यूज में ले लेटा और उसका थोड़ा सा भाग उश्मा के रूप में निकल जाता है डान पैनरजी खतम भी नहीं हुई ट्रांसफर हो गई किसमें हीट की फॉर्म में हो के मेरे बेटे डं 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 कंसेप्ट क्लियर हो गया यह चीज समझ सिस्टम के और यह संग्रचना बनाते ही को सिस्टम की सीधा सा कोशन मैंने आपसे पूछा था क्या यह जगे एक पारितंत्र है नहीं क्यों सर क्योंकि उत्पादक नहीं है पहली बात तो यहां पर कोई पेड़ पौदा नहीं उगराईशी स्टूडियो में चलो उपभोग पिससे यहां पर कोई पेड़ है जिसके अंदर खनीजो का चक्रन हो रहा है नहीं नहीं न तो बेटा यह एक रूम पारितंत्र नहीं है डन क्लियर है समझ में आ गया तो पारितंत्र वो होता है जहां पर यह दोनों मिलते हैं और यह दोनों कार्रे होते हैं उसको हम क्या बो चले आगे एनर्जी में आपने गलत कर दिया है क्या कर दिया बिटा मैंने इनर्जी में क्या कर दिया मैंने इनर्जी में मेरे दोस्त चल इतनी सी बात आपको समझानी थी अब एक अगला कोशन मैं आपसे पूछने वाला हूँ मैं आपको खुली छूट दे रहा हूँ कि इनमें से आप कौन सी चीज को हटा दे जिससे ये पारितंतर खतम हो जाए मैं आपको खुली छूट दे रहा हूँ कि आपका जो मन है उसको अटाओ जिसकी वज़े से यह पारितंत्र खतम हो जाए आप किसको हटाना चाहेंगे यहां से अरे मेरे भाई चक्रन दर्शाता है उसके आगे लिख दिया फॉल्स यह गलत है सही क्या है यह लिखा है नीचे है आप इसमें से किसको हटा दे और यह पारितंत्र खतम हो जाए तो हमारे पास एक तो सुर्य हो गया मृदा हो गई है तात्मान हो गई है प्रकाश हो गई यानि हम अजयविक घटक की अगर बात करें तो अजयविक घटक क्या पारी तंत्र के लिए अनिवारे हैं पारी तंत्र के लिए अनिवारे हैं असेंशल है अगर यह ना हो तो क्या वो पारितंत्र रहे पाएगा नहीं सर वो पारितंत्र भाई मिट्टी नियोगी कि रहे पाएगा सूर्य नियोगी रहे पाएगा तापमान तापमान इसी से ही तो प्रकाश से ही तो पैदा हो रहा है ज्यादा प्रकाश ज्यादा तीवरता ज्यादा तो जरा सोच जरूरी है अनिवार है अनिवार है अशेंशल है अब मुझे बता अजर घटकों में से कौन अनिवार है तो अगर यह पादप नहोते यह प्लांट नहोते क्या यह पारीतंत्र चल पाता सोच यह प्लांटी नहोते क्या यह एंणर्जी को यूटिलाइज करके खाना बना पते नहीं न तो पादपो का होना अनिवार रहे अगर आप इसको हटा दोगे इसको अचा दोगे तो पारीतंत्र खतम हो जाएगा नहीं वह चलों जी अब आप मुझे अगर तो यहां पर आप नहीं कर दिया तो प्रत्वी से लिए बात पारितंत रह पाएगा नहीं रह पाएगा यानि आपके अप घटक बी जिम्मेदार है अब गटक बी क्या है अनिवार रह अब आप मुझे बताईएशा सोच समझकर मुझे बताईएगा शाकाहारी को हटाने से और मासाहारी को हटाने से if आज्स परक पड़ेगा अगर ये शाकाहारी नहीं नहीं होते तो पारितंत्र हो जाते सोच तो दिमाग लगाओ, अगर ये शाकाहारी ना होते, ये मासाहारी ना होते, तो भी तो प्लांट मरते, उतपादक मरते, और उतपादक तब मरते, तो उनका अपगटन होता वापिस से ये, पूरी प्रक्रिया चलती रहती, ये देख, ये प्रक्रिया, ये तो धर्ती पर बोज यह अजी तुम मैं हम सब धर्टी पर बोज है जनाब यह बोज है यह अगर ना भी होते तो भी पारी तंत्र नहीं बना रहे था सुच पारी तंत्र में हमें क्या चाहिए था सर जैविक जैविक और आज जैविक एनर्जी का फ्लो और खनीज चक्रन हो रहा है हाँ सर अगर यह ना हो तो भी होगा हाँ बिल्कुल होगा बिल्कुल होगा सोच यह नहीं है यह नहीं है तब भी यह प्रक्रिया चलेगी ना हाँ सर चलेगी तो सोच क्या यह दोनों अनिवारे घटक हैं यह आवश्यक असेंशल घटक है नहीं सहर यह नीट का कोश पूछा गया है याद रखना पारी तंत्र में पारी तंत्र में कौन से घटक कौन से घटक नोन असेंशल अनिवारे नहीं होते हैं अनसर क्या आ जाएगा बेडा आपका सिधा सीधा कौन उपभोगता जागो गरहक जागो कौन उपभोगता ये कौन नहीं यो ये और ये उपभोगता है उपभोगता जो भोजल ले रहे हैं इसने इससे ले लिया इसने इससे ले लिया ये उपभोगता ये उत्पाद पैदा कर रहा था उत्पाद कर रहा है डन समझ में आ गया ये कोशन पूछा गया है याद रख लिना स्टार बना रहा हूँ इसलिए स्टार बना रहा हूँ क्योंकि ये कोशन पूछा गया है ये अनिवार है ये अनिवार है ये अनिवार है किसके लिए पारीतंतर के लिए ये हैं बोज कौन उपभोकता ना भी होते तो भी पारीतंतर चलता रहता अगर ये ना भी होते ना इस प्रत्वी पर तो भी पारी तंतर चलते रहते अरे मेरे भाई कौन है ये आधित्य विश्व करना भाई मैं तेरसे कह रहा हूँ पारी तंतर में कौन से गटक अनिवारे नहीं होते यानि जिनकी जर्रत नहीं हो सकती है कौन से हैं जिनके बिना पारी तंत्र चल सकता है सर इनके बिना चल सकता है और विसी बात है जर्रत तो इनके भी होएगी लेकिन अगर ये ना हो तो क्या चल जाएगा बिल्कुल चलेगा बिल्कुल दोड़ेगा ये था concept है चालो जी यहां तक की बात अगर आपके पल्ले पढ़ गई है तो वापिस अपने topic पर आते हैं और हम यहां पर पढ़ रहे थे कि भाईया पारी तंत्र क्या होता ये मैंने आपको बता दिया है पारी तंत्र जो होता है शब्द किसने दिया था टेंसले ने टिडिया पारी तंत्र के पपा कोन थे ओडम अंकल भड़ता है बढ़ता है मुखे मुखे बिंदू पढ़ने फटा पटने पटाते है शिंपल सी चीजे बहुत सिंपल सी चीजे है बोरिंग लगने नहीं दुँगा लेकिन किसी को लग रहा है तो फिर क्या ही करें पर आगे बढ़ते हैं सबसे पहला बिंदु जरत दिमाग लगाईएगा पारितंत्र जो होता है ये हमारे पर्या वरण की पर्या वरण की सबसे छोटी संग्रचनात्मक और क्रियात्मक की काई है क्या आप में से किसी बच्चे को दो रहा है मैंने एक कोशन पूचा था जब मैंने पारिस्थिति की पदानुकरम पूछा था मैं आपसे पूचा था पारिस्थिति की पदानुकरम की पारिस्थिति की पदानुकरम की स्वे नियंत्रित्रित्रित्रित्रित्रित्रित्रित्रित्रित्रित्रित्रित्रित्रित् सर प्रकास में म्यूटेशन हो जाए सर वायू में म्यूटेशन हो जाए कल को तुम अगर बिटा गलती से डॉक्टर बन गए मान लो अगर बन गए तुम तो को खेठों कै disparities के अंदर तो दिमां मिल रा है नग एक काम करते दिमांग को गुटने में डालते हैं और गुटने में इसको गीटी को निकाल कर ए गुटने की हड़ी जो है यह यह यहां पर ज़गेिव बन लगा देते हैं जो यह कि यह चीज आद आ रही है क्या यह एंक्स्प्लीन करने के ज़ुरत है कि पारितंत्र वह हमारे पर्यावरंदय ऐस ने अपने आप संग्रचनाएppen बन रही है। एब मैं आप से कोषन पूछने वाला हूं इस बिंदु पर यह जो यहां पर बिंदु लिखा हुआ है। जल्दी समय